राजधानी पटना के सेटे हाजीपूर सहर इस्तित मुखवाजार का नजारा देखकर आप भी समझ जाएंगे कि यहाँ लॉकडाउन पूरी तरह बे असर और बे खौफ है नहीं परसासन का भै और नहीं कुरूना संक्रमन से किसी तरह का परहीर हमारे संबादाता को देखते ही पुलिस पिट्रॉलिंग की सायरन बजने लगी लोगों ने जो कुछ बताया वो चौकाने वाली बाते कही जा सकती है एक बजूर्ग सबजी वेचने वाले से मास्क के बारे में पूछने पर परतिकरिया कुछ इस परकार देखी गई यहां पर कोई भी अतापता नहीं चल रहा कहीं से भी किसी भी तरीके से जबकि एक मात्र जो हमारे पास सिलूइशन है वो सोशल डिस्टेंसिंग ही है फिर भी हम इस चीज को इतना कैजूली ले रहे हैं अभी आप देखेंगे कि अब जाके पुलिस वालों ने थोड़ा सा हल्चल मचाना शुरू किया है कि हाँ इस तीज का पालन होना चाहिए आईए हम मिलवाते हैं आपको एक भाई साहब से रुख जाए अंकल भाई साहब आपको क्या लगता है कि ऐसे सिटेशन में सोशल ड परशाशन का आदमी वहां पे खाड़ा है तो आप यह कहना चाहरे है कि प्रशाशन जो है वो सक्ति नहीं बरत रही है यहां पर कोई चीज नहीं है परशाशन का परशाशन यहीं होता है अभी आपके सामने जैसे मैंने बोला तो इनका ठेला अटबाने के लिए राजी हो उसके बाद कोई चीज नहीं है आपका जितना भी आप देख लेगे आप बिल्कुल सही कह रहे हैं पर हम देख पाएंगे कि एक सबजी बेशने वाले अंकल जी हैं जो कि काफी बुजर्ग हैं उन्होंने भी मास्क तो बंधाव हुआ है बट उन्होंने मास्क को अपने ना तो यहां पर हम देख पा रहे हैं कि इस तरीके से हम कोरोना जैसे महामारी का सामना हम इस तरह कर रहे हैं इतनी कैस्जुलिटी के साथ मैं इन सब से निवेधन करती हूँ कि किरपया मास्क लगाएं सोशल डिस्टेंसिंग में रहें तब ही जाकि हम इस कोरोना जैसे महामार सुमन की रिपोट